दोस्तों हम बात करने वाले हैं 32 x 30 house plan की जो कि आपको एक बेतरीन सा model मिलता है जिसमें आपको बारंदा जो अगर गामीर छेतर से ब्लांग करते होंगे तो बारंदा और फ्रेंट डिलिवेशन आपको ऐसा मिलेगा जो आप देखने पर बहुत ही बेतरीन model देखने के पर लगेगा 32 x 30 fit में पूरा model मैंने डेजाइन किया है जिसमें कि आपका two side closed है आप देख पार होंगे मैंने closed किया है और front से और side से सरो open है जो बारंदा दिया है और ये पिलर दिये है और इसके वाई ये designing के purpose से मैंने railing, grill, window वगेरा stylist की रेट किया है तो 32 x 30 वाले model को आज हम discuss करेंगे जिसमें आपको दो bedroom और दो latent bath और washroom वगेरा सारी detail मिलती है इसी को आज हम discuss करने वारे है तो अगर आपने अभी तक इस small house plan को subscribe नहीं किया है तो जरूर कर लें सब्सक्राइब प्रेस कर दें इससे आने वाले सबी वीटाप लगातार आपको इस चैनल को subscribe कर लेना चाहिए और वीडियो को अभी से लाइक कर दें जिसमें मोटिवेशन मिले और आप सभी लोगों के लिए हम नए नए वीडियो लगातार लाते रहें तो सबसे पहला अगर हम बात करें इसे model की तो front इसका 32 पिट है और यह इसका 30 पिट है तो 32 by 30 में यह model मैंने create की है इसमें आपको तीन पिलर मिलते हैं एक इधर एक इधर इधर और इसका बारंदा मिलता है यह window है यह main door है यह फी window है यह designing के purpose से मैंने जो color किया है यह और grill भी बहुत ही बेतरी यहाँ पर create की है ground floor को सबस्क्राइब discuss करेंगे तो यह हमारा ground floor है जो मैं आपको discuss करने वाला हूँ stairs है जिससे चड़ेंगे बीच मैंने slope दिया है बाइक बगर अगर आपको उपर ले जानी हो तो हसानी शाप ले जा सके इसके बाद अब मैं तो जूम करता हूँ आप इससे जाएंगे बारंदा का है बारंदे के इस तरह मैंने एक रेलिंग दी है जो कि आपका वायर की रेलिंग है जिससे आप चारो तरफ क्लोजड रहें इसके बाद यह एक window है क्योंकि friend मैंने एक room create किया है इसलिए इस्टैलिस्ट window का design दी है और इसके बाद आप यह जो यह देखीगा जो छज़ड आपको देख रहा है यह designing के purpose से चीज़े हैं आप यहां से आएंगे तो बारंदे पर सच पहले आते हैं यह आपका बड़ा सा बारंदा मिलता साइड में आपको एक guest room मिल जाता है यह डीकर की आते हैं तो यह एक bedroom जो था इसको मैंने अंदर से डोर दिया है यहां technry करेंगे एक window भी दिया है और इस bedroom के अलग separate latent बात ऐक मैंने यह दिया है यहँधाम आपका dressing room है आप इस bedroom के सायता ITS in dressing room और latent बात में जा पाएंगे इस bedroom के लिए separate latent बात अलग है और यह dressing room ह इसलिए मैंने डोर दी है इसका पीछे गर आते हैं तो यहाँ पर आपका stairs है जहाँ जब channel I start कर रहेंगे turn होकर उपर जाएंगे और इसके बाद यह जो area corner का है यहाँ पर जो मैंने command latent बात दिया है सभी के लिए common toilet and bathroom दिया है जिसका door stairs के नीचे से है देखिए का stairs के नीचे से जाएंगे और आप इसमें common latent बात में परवेश कर जाएंगे इसका यह आपका dining area यहाँ पर मैंने दिया इसके just सामने kitchen area है यह जिसमें मैंने यह window दिया है kitchen में और kitchen में जाने के लिए इधर से door है जो कि मैंने open रखा है तो यह इस bedroom में आपको दो bedroom मिलता है साथ साथ दो latent बात एक command और एक separate और एक dressing room एक dining area और एक kitchen latent बात और साथ स्टेर्स और यह बड़ा सा बारंदा देखने को मिलता है 32 वाई 30 प्रेट वे अगर आप ग्रामीन छेतर से ब्लाउंग करते हो तो आपके लिए घर बहुत ही बेतरीन होने वाला है और आपको सारा well decorated सारी चीज़े मिलती है आप मैं इसे जूम करके और दिखाता हूँ जिससे आपका इसका realistic view देखने को मिले proper तरीके से देखने को मिले मैं देख सारी चीज़ें जो और maximum जूम हो सकता तो उससे दिखाया जिससे आपको उसका realistic view देखने को मिले तो 32 बाई 30 फिट में ये बेतरीन सा front elevation भी आपको मिलेगा तो ये तो ground floor की बात हो गई अब हम बात करते हैं फ़ाश फ्लोर की फ़ाश फ्लोर पर जैसे आते हैं तो तरफ साड़े तीन फिट का boundary फ्रेंट में रेलिंग ये देखिए रेलिंग का थोड़ा से डे जाए है ने यहां से यहां तक तो आपका बिलकुल 180 डिग्री अगया फिर थोड़ा से टर्न होके जो बैड्डूम था उसमें मैंने छज़जा भी निकाल दिया धाई फिट का बाद वाकी छज़जा नहीं निकाला इसलिए ये थोड़ा हट के आगे के तरफ से रेलिंग बना हुआ है और ये नॉर्मल सी ग्रिल यूज़ की है और ये स्टाइलिस्ट के लिए मैंने यहां पर कलरफूल यूज़ कर दिया और इसके बाद ये जो इस्टेर्स थी उसको डखने के लिए गुम्टी और ये डोर जिससे आप च्छत पर आप आएंगे तो ओवरॉल 32-32 में ये मकान पूरा बनकर रेडिय हो जाता है इसमें फ्रेंट कलिबेशन की बात करें इसका जो टेक्शर वगएर है आप देखने को मिलें सारी चीजे मिलें ये स्टील की ग्रिल है इसमें बस कलर मैंने डिफरेंट यूज़ कर दिया है तो यही पूरा मॉडल जो है वो मैंने आपको बना कर दिया है 32-32 तो यह मॉडल आपको कैसा लगा है मैं जरूर बताएं सेस्टर वीडियो के लाइस है जरूर कर दे कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते है 32-32 वाइट बात करें अगर आप इसका कॉस्ट फाइंड आउट करना चाहते है मैटेरियल कितना लगा है वो फाइंड आउट करना चाहते है तो आप प्ले स्टोर पर जाएं वाँपर इसमाल हाउस प्लान लिखे तो हमारा ही अप्लिकेशन है वो आपके सामने आजाए उसे डाउनलोड कर लें उसमें कॉस्ट और मैटेरियल दोनों फाइंड आउट कर देता है वो तो आप उस अप्लिकेशन को डाउनलोड करें और इस्टॉल करके सारा चीज फाइंड आउट कर लें प्री इस्टिमेट कर लें प्री कॉस्ट इस्टिमेट कर लें कि कितना पैसा लगेगा कितना मेट्रीड लगेगा वगेरा सब कुछ वो बता देगा तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्क्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें थैंक्स वाचिए